Instagram पर आपको किस किस ने Block किया है आप कैसे पता लगाए। वैसे तो यार काफ़ी पेड एप्लीकेशन अवेलेबल है, वहाँ पर लॉगिन करते ही आपके अकाउंट पर आपको जिसने Block किया हुआ होगा उन पेड एप्लीकेशन के अंदर पूरी लिस्ट आ जाती है, इस इस बंदे ने आपको Block किया हुआ है। और वहाँ पर आपके अकाउंट का भी रिस्क होता है, आपका अकाउंट सस्पेंड भी हो सकता है उसमें लॉगिन करते टाइम, और वहाँ पर आपको पैसा भी देना होता है। देखो जहाँ पर रिस्क है, आपके अकाउंट का बर्बाद होने का चांस है एंड पैसा भी आपको देना पड़ता है, तो वो रास्ते मैं आपको कभी भी सजेस्ट नहीं करता। इसलिए मैं आपको वो तरीके बताऊंगा जिनसे आपका अकाउंट सेफ रहेगा और आपको एक रुपया भी देना नहीं पड़ेगा। मैं आपको सिंपल से तरीके बताऊंगा, उनसे आप पता लगा पाओगे आपको किस किस ने Block किया हुआ है। सिंपली गाइस, आपको मैं देखो सब कुछ यहाँ पर प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। सबसे पहले Block करके दिखाऊंगा, सब कुछ प्रैक्टिकली होगा। चलिए सबसे पहले देखो मैं दो अकाउंट के साथ गेम खेलूंगा, एक होगा Technical Saif 8 और एक होगा Technical Saif 00। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर इसको डिने कर देता हूँ। यहाँ पर मैं जाता हूँ Technical Saif 8 पर। अब यहाँ पर देखो कुछ प्रूफ मैं क्यों कर रहा हूँ प्रैक्टिकली, सब आपको टाइम टू टाइम पता चलेगा। देखिए सबसे पहले मैं Technical Saif, Technical Saif 00 वाले अकाउंट पर विजिट करता हूँ। यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, मैं इस तरह से इसका यूज़र नेम सर्च कर रहा हूँ। देखो यार यूज़र नेम अगर आज आपकी गर्लफ्रेंड है या आपका क्लोज फ्रेंड है या फिर आपका कोई क्लोज फॉलोअर्स है जिससे आप बात करते हो, जिससे आप प्यार करते हो, उसका यूज़र नेम यार यहाँ पर ऐड कर लो, जिससे कि इन फ्यूचर वो काम आ सके। अब देखो कितना काम आएगा आपको पता लग जाएगा। मैं गया हूँ Technical Saif के पास। अभी मैंने यार इसको Block कर रखा था, अनब्लॉक कर देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं करता हूँ Technical Saif को मैसेज, यहाँ पर हाय, यहाँ पर मैंने Technical Saif को मैसेज कर दिया है। अब मैं उस अकाउंट पर जाऊँगा, सिंपली यहाँ पर मैं जाऊँगा Technical Saif 00 पे, ठीक है। यहाँ पर मैं आ गया हूँ, तो यहाँ पर थोड़ी बहुत बात बूत कर लेते हैं। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, हाँ जी, इस तरह से मैं बोल देता हूँ इतना, ठीक है। ये हमारी चैट हो गई है। चैट होना क्यों ज़रूरी है, क्या इसका मैटर होगा वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अब मैं आ जाता हूं वापसी Technical Saif 8 पर। यहाँ पर मैं कर देता हूं Block Technical Saif 00 को। अब ये आप हो एंड जो Technical Saif 8 है, Technical Saif 00 आप हो और Technical Saif 8 जो है वो आपकी गर्लफ्रेंड है या आपका बीएफ है। मान लो भाई मैं उसकी बात कर रहा हूँ जिसको आप क्लोज मानते हो, भाई मुझे मत मान लेना अपना कुछ भी, मैं ऐसा कुछ नहीं बोल रहा हूँ। मैं जो कहना चाह रहा हूँ एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हो सकता है Technical Saif जो है वो आपका फ्रेंड है, ठीक है। अब जो Technical Saif 00 है वो आप हो, ठीक है, समझ में आ गया, एग्जाम्पल है, समझ जाओ, गलत वे में मत लेना, ठीक है।
अब यहाँ पर मैं इसके अकाउंट पर विजिट किया, थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पर इसको ऐसे Block कर देता हूँ। मैंने इसको Block कर दिया है। अब यार मेरे को कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह नहीं जाएगी इस अकाउंट पर कि मुझे Block कर दिया है। मान लो ये आप हो और आपका जो बीएफ है या आपकी जो गर्लफ्रेंड है, आपका जो क्लोज फ्रेंड है या आपका फैमिली मेम्बर है या फिर आपका कोई क्लोज फ्रेंड फॉलोअर्स है, कुछ भी है यार, ठीक है, आपका कुछ भी है, आप उससे प्यार करते हो, आप उससे बात करते हो, कुछ भी मतलब आपको उससे कॉन्टेक्ट करना है। जब वो आपको Block करता है, जैसे मैंने यहाँ पर Block कर दिया है, अब देखते हैं क्या उसको कोई नोटिफिकेशन जाता है। आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि उसने आपको Block किया है। देखो कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह यहाँ पर नहीं आएगी, आ तो नहीं रही है, आप खुद देख लो यहाँ पर। अगर उसने आपको लाइक वगैरह किया हुआ होगा तो वो ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से यहाँ से नोटिफिकेशन में से भी हट जाएगा। पहली पहचान तो ये है कि अगर आपको कोई Block करता है और Block करने वाला बंदे ने आपकी फ़ोटो को रील्स पर या कहीं पर भी लाइक किया हुआ है, आप अपने फ़ोटो पर या रील्स पर जाकर देखो वो लाइक हट गया है। इस तरह से देखो यहाँ पर आना है, इसमें मैंने कोई भी पोस्ट वगैरह यार वैसे किया हुआ नहीं है, तो आपको पता चल जाएगा आपके फ़ोटो पर से वो लाइक वो सब वहाँ से हट जाएगा। अब देखो हमने मैसेज बॉक्स में बात करी थी, अब मैसेज बॉक्स में क्यों बात करी थी, सिंपल सा मेथड है, बताता हूँ। जैसे ही आप मैसेज बॉक्स में आते हो तो यहाँ पर देखो वो बंदा अभी भी आ रहा है एंड स्टोरी भी शो कर रहा है। मेरे को यार बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है कि इसने मेरे को Block कर दिया है। लेकिन सबसे पहले अगर आपको उसका अकाउंट नहीं मिल रहा है, आपके देखो फॉलोअर्स लिस्ट में से भी वो हट जाएगा। अगर उसने आपको फॉलो कर रखा होगा या फिर आपने उसको फॉलो कर रखा होगा, वो बंदा यहाँ से गायब हो जाएगा। ये भी एक पहचान है, ठीक है। जितनी भी पहचान बता रहा हूँ सब जान लो इस तरह से। ये भी एक पहचान है, वो बंदा यहाँ से गायब हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। अब आप सोचोगे यार हो सकता है उसने अनफॉलो कर दिया हो या फॉलोअर्स लिस्ट में से मुझे रिमूव कर दिया हो, ऐसा भी हो सकता है। अब अगर ऐसा होता है तो सिंपली गाइज आपको सर्च बार में उसका यूज़र नेम सर्च करना है। अभी ये बंदा यहाँ पर आ रहा है, लेकिन मैं यहाँ पर देखो जैसे इसके अकाउंट पर विजिट करता हूँ, यहाँ पर मैंने Block कर दिया था, तो यहाँ पर देखो कोई भी फ़ोटो कोई भी रील्स वगैरह यहाँ पर ओपन नहीं होगी। देखो अकाउंट भी शो नहीं हो रहा है, देखो बिल्कुल भी यहाँ पर उसका कुछ भी शो नहीं होगा इस तरह से। अगर ऐसा हो रहा है, सडनली ऐसा हो रहा है, या फिर आपकी लड़ाई वड़ाई हुई उसके बाद मतलब आपकी फाइट हो गई उसके बाद, या ब्रेकअप वगैरह हो गया उसके बाद ऐसा हो रहा है, समझ लो Block कर दिया गया है। अभी देखो अगर हम इसको यहाँ से हटा दें, हम सर्च करते हैं यूज़र नेम आपके याद होना चाहिए उसका, जिसको भी आप चेक करना चाहते हो, ठीक है। यूज़र नेम याद होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ Technical Saif 8, ये उसका यूज़र नेम है।
अब देखो जैसे ही मैं सर्च कर रहा हूँ, सर्च करने पर वो बंदा यहाँ पर नहीं आ रहा है। जो बंदा आपको Block कर देता है और उसका जो एग्जैक्ट यूज़र नेम है वो यहाँ पर आप फिल कर रहे हो, उसका अकाउंट यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, तो समझ लो उस बंदे ने आपको Block कर दिया है। अब यहाँ पर भी आपके माइंड में कुछ डाउट आ रहे होंगे, हो सकता है उसका अकाउंट डिलीट हो गया हो, सस्पेंड हो गया हो, या फिर उसने अपना अकाउंट डिलीट कर दिया हो, ऐसा भी हो सकता है। आप लोग के माइंड में ये भी डाउट आ रहे होंगे, लेकिन यार मैं आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ, हर तरीका बताऊंगा। देखो यहाँ पर मैं अकाउंट में आता हूँ सी ऑल पे करके, देखो यहाँ पर Technical Saif 8 से कोई भी यूज़र नेम का अकाउंट नहीं आ रहा है, इसका मतलब उस बंदे ने Block कर दिया है। अगर आप एग्जैक्ट यूज़र नेम डालोगे ना तो एकदम, अगर Block नहीं किया हुआ है उस बंदे ने तो एकदम उसका अकाउंट आ जाएगा, और अगर Block किया हुआ है उसका अकाउंट यहाँ पर शो नहीं होगा। इसलिए मैंने आपको बताया था यूज़र नेम आपको याद रखना, जिस बंदे से आप डेली बात करते हो एंड उसको चाहते हो एंड उसको खोना नहीं चाहते, उसका Instagram यूज़र नेम याद रखना या फिर कहीं पर ऐड कर लेना, नोट कर लेना कहीं पर भी, ठीक है। इस तरह से अगर वो Block कर दे, सर्च बार में सर्च करके पता लगा सकते हो। अगर उसका अकाउंट शो ना करे यूज़र नेम पर तो समझ लो Block किया हुआ है। अब अगर आपके यूज़र नेम याद नहीं है तो मैंने मैसेज क्यों किया था बताता हूँ। सिंपली आपको मैसेज बॉक्स में लेकर चलता हूँ। आपने उससे मैसेज में बात किया हुआ होगा, सिंपली आपको मैसेज बॉक्स में आना है, देन उसकी चैट पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही मैं चैट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखो उसकी चैट वही आ रही है सेम, वो हटी नहीं है। और अगर मैं यहाँ पर मैसेज करूँ उस बंदे को इस तरह से, सर्च करने पर तो अकाउंट आ नहीं रहा, मैसेज चला जाएगा लेकिन सीन नहीं होगा। अगर 24 आवर्स में सीन ना हो तो समझ लो यार बंदे ने Block कर रखा है। इसके अलावा आपको यहीं पर यूज़र नेम पे क्लिक करना है, इसके अकाउंट पर विजिट करना है प्रोफाइल पे क्लिक करके। तो यहाँ पर लिखा आएगा नो पोस्ट येट, मतलब उसने आपको Block कर दिया है। अब आपके माइंड में यहाँ पर भी कुछ ऐसे डाउट आ रहे होंगे, हो सकता है उसने अपनी सारी पोस्ट डिलीट कर दी हो या वीडियो डिलीट कर दी हो। अरे भाई देखो उसका प्रोफाइल ही आपके सामने नहीं आ रहा है, खाली यूज़र नेम लिखा आ रहा है इस तरह से, खाली यूज़र नेम आएगा और यहाँ पर नो पोस्ट येट लिखा आएगा, इसका मतलब उसने आपको Block कर दिया है, ऐसे आपको पता चल जाएगा। और अगर आपके माइंड में ये है कि इस बंदे ने अपना अकाउंट डिलीट कर दिया या फिर फ़ोटो डिलीट कर दिए या फिर वीडियो डिलीट कर दिए, सारा डाटा हटा दिया, अगर आपके माइंड में ये डाउट है, हो सकता है आप सोच रहे हो डीएक्टिवेट कर दिया हो, परमानेंटली डिलीट कर दिया हो, वो डाउट भी मैं आपका क्लियर कर देता हूँ। वो डाउट कैसे क्लियर होगा, चलिए अब आपको करना क्या है, देखो वो सर्च करने पे यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, ठीक है, ऐसा हो रहा है। अब देखो मैं आपको बताता हूँ, सिंपली।
इस बंदे के अकाउंट पर मैं विजिट करता हूँ, ठीक है, जिसने आपको Block किया हुआ है। अब देखो उस वाले अकाउंट पर कोई भी पोस्ट वगैरह नहीं थी, लेकिन मैंने यहाँ पर कमेंट किया हुआ था, ये तो देख पाएगा। अगर उस अकाउंट पर कोई पोस्ट हो, चलिए मैं आपके सामने एक पोस्ट डालता हूँ। प्रैक्टिकली काम करते हैं ना तो मज़ा कुछ अलग आता है। सिंपली यहाँ पर मैं कोई भी एक फ़ोटो ले लेता हूँ अपनी, अरे कोई ख़राब ही ले लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं यार। स्क्रीनशॉट ले लिया है यहाँ पर मैंने, ठीक है, ख़राब भी चल जाएगा, काम चल जाएगा, ठीक है, ऐसे काम चल जाएगा। इस तरह से मैंने ये फ़ोटो डाला हुआ है। अब ये जो फ़ोटो डाला हुआ है इस तरह से देखो, यहाँ पर प्रैक्टिकली काम हो रहा है सारा, ठीक है। यहाँ पर अब मैं उस अकाउंट से सिंपली Technical Saif जीरो जीरो पे विजिट करता हूँ, अनब्लॉक करके मैं एक कमेंट करूँगा। अभी रुको, समझ जाना, सब कुछ यहाँ पर प्रैक्टिकली काम होगा। वीडियो लॉन्ग हो जाए यार, इससे कोई दिक्कत नहीं है, आपको सब कुछ सीखना चाहिए और आपके काम आएगा, क्योंकि इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब देखो इस बंदे को मैंने Block किया हुआ है, अनब्लॉक करके इसकी जो पोस्ट है सिंपली आ गया है, मैं इस पर कमेंट कर देता हूँ। ये कमेंट यार अब आप ये ना सोचना कि अभी किया गया है, आप एग्जाम्पल के लिए सोच लो, ये मैंने अब से बहुत टाइम पहले कर दिया था, ठीक है, ऐसा आप मान लो। क्यों मान लो वो तो मैं आपको बता दूंगा। फिर से मैं यहाँ पर इस बंदों को Block कर देता हूँ ताकि यार आपकी समझ में अच्छे से आ पाए, ठीक है। Block हो गया। अब मैं जाता हूँ सिंपली उस अकाउंट पर जिसको मैंने यहाँ से Block किया था। यहाँ पर मैं इस अकाउंट पर आ गया हूँ। अब देखिए गाइज, मेरे को यहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया। उसने कमेंट किया है, नोटिफिकेशन नहीं आया, क्योंकि उसने मेरे को कमेंट कर दिया था जब मैं अनब्लॉक था, जब उसने मैसेज किया, मतलब कमेंट किया। अब यहाँ पर देखते हैं उसका कमेंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो देखो यहाँ पर उसका कमेंट आ रहा है, और ये कमेंट आप अभी की मत मानो, ये कमेंट आप पहले की मानो। आपने जो पहले रील्स या फोटो किया हुआ है उसके कमेंट बॉक्स में जाना है, उसकी लाइक चेक करना है, लाइक हट जाएगा वहाँ से, रिमूव हो जाएगा, और जो उसने कमेंट किया हुआ है वो रहेगा कमेंट बॉक्स में। अगर उसका कमेंट रह गया यहाँ पर तो समझ लो बंदे ने ना तो अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट किया है और नहीं डीएक्टिवेट किया है। देखो जब बंदा अपना Instagram अकाउंट को डीएक्टिवेट करता है तो जहाँ जहाँ पर उसने लाइक कमेंट फॉलो किया हुआ होता है वो लाइक भी रिमूव हो जाती है, साथ के साथ कमेंट भी रिमूव हो जाती है, साथ के साथ जो अकाउंट की प्रोफाइल जितनी वीडियो वगैरह या जहाँ जहाँ पर उसने दूसरे की पोस्ट पर जाके लाइक कमेंट शेयर वगैरह जो भी किया हुआ है वो सब रिमूव हो जाता है अगर डीएक्टिवेट होता है या परमानेंटली डिलीट होता है। यहाँ से इस कमेंट से हमें ये तो पता चल रहा है कि उस बंदे ने ना तो अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट किया है और ना परमानेंटली डिलीट किया है, खाली हमें Block किया है। कमेंट रहता है भाई, और अगर वो लाइक करता है तो लाइक हट जाता है। आप बोलो तो मैं ये भी प्रैक्टिकली करके दिखाऊं, चलिए करके दिखाता हूँ। सिंपली यार टाइम तो लग रहा है, लेकिन यार सारे डाउट क्लियर करके जाऊंगा इस वीडियो में। वीडियो को यार फिर आपको वायरल कराना है, ठीक है, आपका एक एक डाउट क्लियर कर दूंगा। लाइक वाला जो मिथ है ना यार, ये भी हम निकाल लेते हैं एक बार। Technical Saif जीरो जीरो, Technical Saif zero zero. जो Block करता है उसके सर्च बार में यूज़र नेम्स डालने से अकाउंट आ जाता है, जिसको हम Block करते हैं। इस तरह से हमें पता चल जाता है किसको हमने Block कर रखा है, ठीक है। अब मैंने इसको लाइक भी कर दिया है और फिर से मैं Block कर देता हूँ। और ये लाइक आप अभी की मत मानना, समझ लो जब आप अनब्लॉक थे, उसने जब तक आपको Block नहीं किया था, जब तक का आप रिकॉर्ड चेक करना, हो सकता है आपकी फ़ोटो पुरानी हो जिस पे उसने लाइक किया हुआ हो पहले, ठीक है। अब इस बंदे ने लाइक किया, देखो लाइक का जो है ना नोटिफिकेशन आया था लेकिन हट गया। क्यों हट गया? क्योंकि उसने Block कर रखा है, उसने Block कर दिया है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, लाइक यहाँ पर आ गया है, लेकिन जैसे ही मैं लाइक पे क्लिक करता हूँ उसका अकाउंट यहाँ पर शो नहीं करेगा। ये पहचान है Block की। अगर उसने आपको Block कर रखा है तो अगर उसने आपकी पुरानी फ़ोटो पर या रील्स पर लाइक किया हुआ है, Comment किया हुआ है, अगर लाइक पे से उसका अकाउंट गायब हो रहा है तो समझ लो Block है। और अगर Comment झुकी तो है, Comment नहीं हटा है, तो समझ लो उसने आपको Block किया हुआ है अपने अकाउंट पर, या तो उसका अकाउंट सस्पेंड नहीं हुआ है, नहीं उसने अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट किया है और नहीं डीएक्टिवेट हुआ है। सारे डाउट क्लियर हुए। अब एक और मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। सेकेंड ट्रिक ये है कि जैसे ही आप उसका यूज़र नेम यहाँ पर सर्च कर रहे हो Technical Saif एट, उसका अकाउंट यहाँ पर नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है ना यहाँ पर लिस्ट में। अब आपको करना क्या है, अपने फ्रेंड का मोबाइल लेना है, उसके Instagram अकाउंट ओपन करके उसके सर्च बार में ये यूज़र नेम सर्च करना है। अगर वहाँ पर उसका अकाउंट आ जाता है समझ लो आपको Block कर रखा है। अगर आपको अपना फ्रेंड का मोबाइल नहीं लेना, उसके सर्च बार में सर्च नहीं करना है Instagram पर, फिर और ट्रिक बताता हूँ मैं। देखो, आपको किसी दूसरा अपने फैमिली मेम्बर का किसी का भी दूसरे का मोबाइल लेना है, देन उसके मोबाइल नंबर पर आपको या अपने ही मोबाइल नंबर पर या अपनी ईमेल आईडी पर उसके दूसरे मोबाइल में आपको एक Instagram अकाउंट बनाना है। एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, आपने उसके मोबाइल में बनाया। अब देखो, अगर इस मोबाइल में आपका जो Instagram अकाउंट लॉगिन था वो इस मोबाइल में था, इसका जो आईपी एड्रेस है वो सेम है। अब इस मोबाइल के अंदर जितने भी आप Instagram अकाउंट बनाओगे तो ऑटोमेटिक Block होते रहोगे, उसका अकाउंट आपके सामने इस मोबाइल से नहीं आएगा। जो सेकंड बंदे के मोबाइल में आप Instagram अकाउंट बनाओगे, देन उसको अगर आप इसमें लॉगिन कर लोगे तो एकदम सर्च करने पर उसका अकाउंट आ जाएगा। अगर उसने Block कर रखा है तो सर्च करने पर एकदम आ जाएगा। और 48 आवर्स के बाद जो ये आईपी एड्रेस है वो सेम होता है, ठीक है। जो ये इसका मोबाइल का आईपी एड्रेस होता है वो सेम होता है, तो वो क्या करेगा, फिर से आपको पकड़ लेगा, फिर से आपको ऑटोमेटिक Block कर देगा। वो Block नहीं करेगा बंदा, क्योंकि उसने आपको जो Block किया था वो ऐसा किया था जिससे कि आप कितने भी Instagram अकाउंट बना लो, एक आईपी एड्रेस पे आपका जो है ना अकाउंट ऑटोमेटिक Block होते रहेंगे।
तो इस मोबाइल का जो आईपी एड्रेस है वो सेम है। इस मोबाइल में आप जितने भी Instagram अकाउंट बनाओगे एंड उसके यूज़र नेम उसका यूज़र नेम सर्च करके आप अकाउंट फाइंड भी कर लोगे, लेकिन ऑटोमेटिक आप Block होते रहोगे। कितने भी अकाउंट बना लो इस मोबाइल में, क्योंकि आप Block इसी मोबाइल में होते, इसके आईपी एड्रेस पर होते, तो आप ऑटोमेटिक Block होते रहोगे। अब यहाँ पर देखो मैं कोई और अकाउंट लेता हूँ जो दूसरे मोबाइल में बना हुआ है। ये वाला मैं ले लेता हूँ अपने दोस्त का, ये मेरे मोबाइल से नहीं बना हुआ है। अब मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ Technical Saif 8, तो देखो इसमें भी नहीं आ रहा है, क्योंकि यो अकाउंट इसी में ही लॉगिन है, इसलिए गाइज क्या सीन हो रहा है, नहीं आ रहा है, क्योंकि एक ही आईपी एड्रेस है। अब ये ट्रिक तो यार सेकंड मोबाइल में ही काम करेगी। सेकंड मोबाइल में आपको अकाउंट बनाना है या उसी के ही अकाउंट में आपको सर्च करना है, उसका अकाउंट आ जाएगा। तो यार यहाँ पर ऑटोमेटिक सभी पे Block हो गया है, क्योंकि उसने जिस अकाउंट पर आपको Block किया है उसके बाद आपके अकाउंट जितने भी लॉगिन है ना यहाँ पर आईपी एड्रेस की वजह से सभी पर आप ऑटोमेटिक Block हो जाते हो। ये ऐसे काम करता है, मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ इस चीज़ को, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, अगर आपको किसी और का मोबाइल नहीं चाहिए। ट्रिक ये है, आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। अब जैसे ही आप क्रोम ब्राउज़र ओपन करते हो, यहाँ पर आपको करना क्या है, सिंपली सर्च बार में आपको सर्च करना है Instagram डॉट कॉम और ये स्लैश लगा देना है इस तरह से। इसके बाद जो उसका यूज़र नेम है Technical Saif 8, उसका यूज़र नेम ऐसे डालना है आपको, देन आपको एंटर कर देना है। इसके बाद उसका जो Instagram अकाउंट है वो यहाँ पर 100% आ जाएगा। यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि उस बंदे ने आपको Block ही कर रखा है। देखो यहाँ पर उसका जो अकाउंट है वो 100% ओपन हो जाएगा। देखो उसकी सभी पोस्ट, रील्स सब कुछ यहाँ पर आ गया है, आप देख सकते हो। क्योंकि यहाँ पर हमने अपना Instagram अकाउंट लॉगिन नहीं कर रखा है, यहाँ पर कोई भी आईपी एड्रेस काम नहीं करेगा गूगल में, इसलिए यहाँ पर उसका अकाउंट आ जाएगा यूज़र नेम डालने पर। इस तरह से आप पता लगा सकते हो कि उसने Block कर रखा है। तो अब आपको पता चल गया उस बंदे ने आपको Block कर रखा है। ऐसे आप किसी का भी यूज़र नेम से पता लगा सकते हो कि आपको किस किस ने Block किया हुआ है। आई होप आप लोगों की समझ में सब कुछ आ गया होगा। वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। वीडियो को लाइक Share Comment कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।